हेलो नमस्कार दोस्ता खबाब वस्वागत है वी लब लग से एक और फ्रेश नियुपसोड में तो आज की वीडियो में लोग बात करें वाले बुल मैस्टिफ के बारे में तो जानते हैं बुल मैस्टिफ की कहानी अमन की जुबानी पुल मैस्टिफ एक लाज साइसी डॉग होते हैं जो कि मुरसर डॉग की कैटिगरी से बिलॉग करते हैं और एक काफी लाज पारफुल और मस्कुरेड डॉग होते हैं इन्हें 19th century के समय गार्ड डॉग के रूप में बलाए गया था गृटो अब जाने के ओरिजन के बारे में जानने ही कोशी की जाया तो पता चलता है कि 41 to 54 kg आदार तो अब जाने हमे इनके height तो में minh 64–69 cm सही आदा आदे और और females 61–66 cm में तो अब जाने हमें इनके lifespan ए sermon ininger 8–10 साल तक ही तो अब बात कर लिए या across और ये आपको कॉंड-कॉll कॉ Everything तो ये आपको Brindle, fawn, और Redman में बल जाएंगे तो अब जाल लेते हैं कि आपको बुल मास्टिफ लेना चाहिए या नहीं तो अगर आपको एक गार्ड डॉक चाहिए जो काफी बड़े साइज का हो और वो थोगा शांत सोभाप का हो ताके बुल मास्टिफ बेस्ट रहेगा बुल मास्टिफ भी बार्ट बार्ट बार नहीं करते हैं यह सिर्टेंजर्स को देखके जब उन्हें खतरा मैसूस होता है तभी कुछ एक्षिन लेते हैं वरना इन्हें घर में अपने माले की साथ रहना जादा पसंद है और एक और बार अगर आप बुल मास्टिफ घर में खर फोड़े खोड़ भी देते हो तो यह कुछ दिर के रहे देते हैं इन्हें उतना फर्ट नहीं परता लेकिन बस आप बुल मास्टिफ जब भी लो तो आप उन्हें अच्छे से साइस कराओ सोशिलाइज कराओ और आकर से बड़ा घर होना चाहिए बड़ा एडिया होना चाहिए इसमें वो अच्छे से घुमें फिड़े अपना मज़े करें तो यही सब देखते हो आप लेना होने वरना बाद में आपको और डॉक को दोनों को प्रॉब्लम होती है तो बस आज की वीडियो में सुझ नहीं मिलते हैं नेक्स वीडियो में यह वीडियो आपको कैसी लगी यह कमेंट कर बताये ना लाइक कर दें अस वीडियो को चैनल लो कर दें सब्सक्राइब बेड आइकोन देना मुका मार के फोर्ड वीडियो कर दें शेयर नेक्स वीडि